एक लड़का था वो काफी गरीब था, उसके पास ना तो कुछ खाने को था और ना ही रहने को घर था, वो अपने दोस्त के घर रहा करता था उसने एक छोटी सी कमपनी में पैंटिंग का काम करना शुरू कर दिया, धीरे धीरे उसके पास काफी पैसे भी हो गये, बाद में व वह काफी धनी भी हो गया लेकिन अभी भी उसके अंदर कुछ कमी का एहसास होता था, जब वह छोटा था तभी उसके माता पिता इस दुनिया से चले गये थे, उसने कभी प्रेम को नहीं जाना था, एक दिन जब वह अपने किसी काम से बहार गया था तो उसे एक लड़की दिखी जो की काफी अच्छी और खूबसूरत थी, उसको देखते ही इस लड़की को उस लड़के से प्रेम हो गया, वह काफी देर तक उस लड़के को देखती रही, कुछ देर बाद वह लड़की वहां से चली गई, कुछ दिनों तक यह लड़का उस लड़की को खोचता रहा, लेकिन वह लड़की नहीं मिली, लेकिन नियती ने उस लड़की से इस लड़के को कुछ दिन बाद मिला ही दिया, वह लड़की इस लड़के के घर काम की तलाश में आई थी, लड़के ने लड़की को तुरंट घर के काम के लिए रख लिया, जब वह लड़की इस लड़की हमें गूंगा समझती है। इसके साथ ही साथ यह लड़की समझ गई थी कि यहाँ पर लड़का इस घर का नौकर है ना कि मालिक है। अब जब भी यह लड़का उस लड़की के पास जाता तो गूंगा बन जाता है। धीरे धीरे वह लड़की इस लड़के पर काफी रहम खाने लगी, अब उसे इस लड़के के लाचारी पर प्यार होने लगा, लेकिन फिर वह लड़की एक बात से दर कर पीछे हट जाती थी, इस लड़की के भी माता पिता बचपन में ही मर चुके थे, इस लड़की को इसके चाचा ने पाला था और वह चाहता था कि वह समझ गया कि इस लड़की को मुझसे प्रेम हो गया है, लड़का भी बहुत ज़्यादा उस लड़की से प्रेम करता था, उसने पहले लड़की के बारे में सब कुछ पता किया, जब उसे सब पता चल गया तो वह बहुत रोने लगा क्योंकि उसने गूंगे होने का जूट बोला था, अब वह दिनों रात रोने लगा, लड़की अपने सेलरी में से लड़के की इलाज करवाने को कहती थी, एक दिन सुबह ही उस लड़की को पता चला कि वह लड़का होस्पिटल में भरती है, वह दौरते हुए जब होस्पिटल में पहुँची तो उसने देखा क लड़का बेड़ पर बेहोश पड़ा है, उसके आसपास काफी मशीन लगी हुए थी, जब लड़की डौक्टर के पास पहुँची तो वहाँ पर डौक्टर ने उसे बताया कि लड़का अब बोल नहीं सकता है, उसने अपनी जीब को काटने की कोशिश की है, इसके साथ ही मैंने तुमसे एक बहुत ही बड़ा जूट बोला है, कि मैं एक गूनगा हूँ, अब इस जूट का प्रायश्चित करने के लिए मैं ऐसा काम करने जा रहा हूँ, इसके साथ ही तुम मेरे घर से मेरे मेनेजर से पैसो को लेकर अपने चाचा को दे देता और एक नई जिन्द के सामने कसम खाया की जब तक वह लड़का बोलने नहीं लगता है तब तक वह कुछ नहीं खाएगी, भले ही वह मर क्यों न जाए, इधर डॉक्टर भी उस लड़के की इलाज कर रहे थे, इश्वर ने दोनों के मन की बात काबुल कर लिये और अब लड़का भी ठीक हो गय लेकिन वह अपनी याददाश्ट को खो गया, अब उसे कुछ भी नहीं याद था, अब इसके बाद लड़की ने उसके याददाश्ट के लिए काफी कुछ किया लेकिन याददाश्ट ना सका, इस कहानी से हमें क्या सिक मिलती है, कि अगर प्रेम की नीव को जूट पर